हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। एक और चैलेंजिंग एंड इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम्स आप सबके लिए लेकर आया हूँ। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम लिमिट्स का है या फिर definite integral as a limit of sum का प्रॉब्लम है। इसमें बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है कि क्या अप्लाई करें और किस मेथड से प्रॉब्लम सॉल्व होगा। आइए इसको डिटेल में सॉल्व करते हैं। देखिए इवेलुएट दिस लिखा हुआ है, ओके। तो ये काम करते हैं, सबसे पहले देखो एक ए दे रखा है और इनटू में आपका ए दे रखा है, बीच में आपका इनटू है, ठीक है। ये काम करता हूँ, इसको सबसे पहले वाई ले लेता हूँ, ओके। अब वाई लेने के बाद जो दूसरा स्टेप है, मैं क्या करता हूँ, taking log on both side, ठीक है। दूसरा स्टेप है कि हमने दोनों साइड लॉग ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पे लगाऊंगा तो डायरेक्ट मैं लिमिट लिखता हूँ और एन टू क्या लिखता हूँ, इन्फिनिटी। लॉग यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ, यानी कि लॉग एन और यहाँ पे हो जाएगा minus one by two one plus one upon n, ठीक है, into one to power one two square three this dot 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 n to the power n and यहाँ पे लिखा हुआ है one upon n square which is equal to यहाँ पे क्या लिख लेंगे, लॉग वाई, राइट, ठीक है। अच्छा यहाँ पे बीच में क्या है, इन टू है और इसको मैं फिलहाल ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है, दिस, ओके। तो अब मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, लिमिट इन टू इनफाइनाइट, ठीक है, लॉग ए इन टू बी यानी कि log a plus log b, formula apply कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए लॉग ए हो जाएगा मेरे पास n minus one upon two one plus कितना हो जाएगा one upon n and then plus कितना हो जाएगा मेरे पास log one to power one two square three cube dot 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 n to power n and then power कितना हो जाएगा one upon n square which is equal to मैं क्या लिखूंगा लॉग वाई, ओके। अच्छा थोड़ा सा और अभी लॉग का फॉर्मूला के थ्रू इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे लॉग, यहाँ पे दिस अब पावर है तो पावर आपका बाहर निकल जाएगा, तो मैं लिखूंगा minus one upon two and then one plus कितना हो जाएगा दिस, और यहाँ पे सिर्फ बचेगा मेरे पास लॉग एन। यहाँ पे लॉग का फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, ओके, एंड देन प्लस यहाँ भी वन अपॉन एन स्क्वायर क्या हो जाएगा, यहाँ पे बाहर हो जाएगा, और यहाँ पे लिखूंगा log this one this and into this और इनटू यहाँ पे this dot dot n to power n which is equal to क्या है लॉग वाई, राइट, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग लिखते हैं limit n to this, right, ठीक है। अच्छा अब इस, इस स्टेप को तो मैं डायरेक्ट ऐसे लिखता हूँ, यहाँ पे एलसीएम लेकर करता हूँ, तो n plus one divide by कितना हो जाएगा आपके पास एन हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा log n, right, and plus यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं this, okay, and log this लिख रखा है तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, log one to the power क्या लिखूंगा मैं, वन, ठीक है, log one to the power one हो जाएगा, प्लस यहाँ पे हो जाएगा लॉग टू स्क्वायर प्लस यहाँ पे लिखेंगे हम लोग लॉग uh, कितना लिखेंगे, Three cube and then plus dot dot plus यहाँ पे लिखेंगे log n to the power n और विच इज इक्वल टू क्या लिखेंगे लॉग वाई। एक एक फार्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, यहाँ पे लग गया लॉग, जैसे log a b equal to क्या होता है log a plus log b, तो log a b c d कितना भी मल्टीपल हो तो सब क्या हो जाएगा प्लस में चेंज कर जाएगा, log a plus log b plus log c plus log d और plus up to so on, right, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, अब यहाँ पे लिखेंगे limit n to infinite minus one upon two, यहाँ पे लिखेंगे हाँ चलो वन प्लस एन कर देता हूँ, क्या फर्क पड़ता है, n plus one, one plus n एक ही बात है, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे लॉग एन एंड प्लस यहाँ पे मैं लिखूंगा वन अपॉन एन स्क्वायर। आप ध्यान से देखना, ये लिखा हुआ है log one to power one, तो यहाँ पे बाहर निकलेगा और यहाँ पे लॉग वन, हालांकि लॉग वन जीरो भी पुट कर सकता हूँ लेकिन अभी मैं नहीं कर रहा हूँ, क्यों नहीं कर रहा हूँ इसका भी लॉजिक आप समझोगे अभी। Two log two and then plus क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे three log three and then plus dot, यहाँ पे लिख लेंगे n and then log n, ठीक है, एंड दिस ये लिख लिया मैंने, and which is equal to क्या लिखा हुआ है मेरे पास लॉग वाई, राइट, ठीक है। तो लॉग का हमने कुछ बेसिक फार्मूला यहाँ पे यूज किया है। अब वो फार्मूला यूज किया है वो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है ना, वो लिख देता हूँ। वो फार्मूला क्या हुआ है कि देखो लॉग दे रखा है, यहाँ पे दे रखा है बेस कितना ई और ए टू पावर बी, तो यहाँ पे बी बाहर निकलता है और यहाँ पे आपका ई हो जाएगा, ठीक है। ये फर्स्ट हो गया। सेकंड जो यूज हो गया वो है कि दिस, और यहाँ पे अगर मैं ए बी लिख दूँ, ए टू पावर बी है और यहाँ पे ए बी मल्टीप्लीकेशन में है, इसको हम लोग दिस एंड देन प्लस क्या लिखेंगे, यहाँ पे ये लिख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर ए बी सी हुआ तो ए यहाँ बी अगला पार्ट में प्लस सी के साथ लॉग आ जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक लगता है कि यही दो फार्मूला तो अप्लाई हुआ है, यहाँ तक हमने अप्लाई किया, एक पावर वाला और ये था मल्टीप्लिकेशन, तो इसको ऐसे लिखा फिर ये किया, ठीक है, दो फार्मूला अप्लाई हुआ, दोनों को लिख दिया, ओके। बाकी नहीं भी लिखता तो भी आपको फार्मूला तो याद होगा ही होगा, ठीक है। अब आइए यहाँ से, तो यहाँ पे लिखा हुआ है लिमिट एन टू इन्फिनाइट, यहाँ पे लिख लेंगे limit n to infinite minus one upon two n plus one divided by कितना लिखा हुआ है, एन लिखा हुआ है, आई थिंक यही है लॉग एन, ठीक है, log n and then plus लिखा हुआ है। अच्छा, अब मैं इसको देखना क्या लिखने वाला हूँ, इतना पार्ट जो ये प्लस में लिखा हुआ है इसमें यहाँ पे मैं लिखूंगा, ये तो वन अपॉन एन स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे लगा देता हूँ दिस, राइट, और यहाँ पे लगा देता हूँ आर इक्वल टू वन और यहाँ पे अप टू एन चला जाता हूँ और यहाँ पे लिख लेता हूँ, अब यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, मतलब इसको सिग्मा फॉर्म में लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं आर लॉग आर, ठीक है, क्या लिख देता हूँ मैं आर एंड देन यहाँ पे लॉग आर, ठीक है। देखो जब वन पुट करोगे तो वन लॉग वन, जब हम टू पुट करेंगे आर का वैल्यू तो टू लॉग टू, फिर थ्री लॉग थ्री, यही तो बन रहा है लास्ट में एन लॉग एन, ठीक है, क्योंकि हमने सम अप टू एन तक रखा है, ठीक है। तो देखो ये पार्ट को मैंने ऐसे लिखा, ओके। अब अगला, अब विच इज इक्वल टू क्या है मेरे पास, तो लॉग वाई, ओके, हमें वाई का ही वैल्यू एवेलुएट करना है। अब ये जो ये आपको देखकर तो आइडिया लग गया होगा कि कहीं ना कहीं यहाँ पे अब, अब ये क्या यूज होगा, तो limit of sum, definite integral as a limit of sum का ही यूज होगा इस क्वेश्चन में, ओके। तो अब देखो जो अगला स्टेप है, आई थिंक मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो स्टेप क्या है देखना इस। अच्छा, तो पहले लिमिट ऑफ सम जैसे हमने समझ लिया, तो इस स्टेप को लिखने से पहले मैं उसका थोड़ा सा आपको एक फॉर्म समझा देता हूँ, ठीक है। लिमिट ऑफ सम, definite integral as a limit of sum, ठीक है। वो फॉर्म कौन सा होता है, देखो यहाँ पे होता है आपके पास लिमिट एन टू इनफाइनाइट, ठीक है, यहाँ पे वन अपॉन एन, यहाँ पे होता है सिग्मा, यहाँ पे दो फंक्शन मैंने क्या ले लिया, एक जी एक्स और यहाँ पे ले लेता हूँ मैं पी एक्स, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे होता है आपके पास एफ आर अपॉन एन, ठीक है, ये होता है आपके पास। एंड, uh, हाँ बिल्कुल यही सब होता है ना, विच इज इक्वल टू, अब इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, तो यहाँ पे आ जाता है ए बी, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ एफ एक्स और यहाँ पे लिख दिया डी एक्स, राइट, ठीक है। तो देखिए अब, हम्म, तो अब क्या-क्या चेंज हुआ, किससे क्या वैल्यू रिप्लेस हुआ, ये ध्यान रखना। तो देखो ये जो आपके पास जो इस सिग्मा वाला वैल्यू है ये आपको इंटीग्रल में रिप्लेस कर देता है, ठीक है। एंड, uh, ये जो आर अपॉन एन है ये आपका एक्स से रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। एंड, uh, ये जो आपके पास, uh, यहाँ पे वन अपॉन एन है ये आपका डी एक्स से रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। और लोअर एंड अपर लिमिट कैसे निकलता है, तो ये इक्वल टू निकलता है हमारे पास limit n to infinite, limit n to infinite. और यहाँ पे देखिए फंक्शन क्या है, जी एक्स है, मतलब सिग्मा का नीचे जो वैल्यू है यहाँ पे, तो इसको लिखते हैं g x divided by this, ठीक है। और जो बी का वैल्यू होता है वो मेरे पास होता है लिमिट एन टू इनफाइनाइट, और ऊपर में कितना है पी एक्स, तो यहाँ पे p x divide by n, ये वैल्यू ऐसे निकल जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग कुछ ऐसा ही अप्लाई करेंगे, मतलब देखिए जो फॉर्म है r upon n, r upon n देख रहे हो ना, ये आपको दिखना चाहिए, ओके। तो अब ये कैसे कन्वर्ट किया जाए, तो ये हमें देखना पड़ेगा। और यहाँ पे जो वैल्यू है ना, अब चूंकि आप सोचोगे कि आर क्या है, तो आर का वैल्यू क्या है यहाँ पे जी एक्स, मतलब आर का वैल्यू यहाँ से स्टार्ट होगा, जो कि यहाँ पे आर इक्वल टू वन से स्टार्ट हुआ, ठीक है, two three four five up to so on, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आर भी मेंशन कर दिया, ये आपको क्या करना है एज ए रिजल्ट याद रखना है, ओके। अब इसी के थ्रू हम लोग यहाँ से प्रोसीड करेंगे, ओके। तो चलिए बढ़ाते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लिमिट एन टू इनफाइनाइट, यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस वन अपॉन टू, यहाँ पे लिखा हुआ है n plus one divided by n, और यहाँ पे लिखा हुआ है दिस एंड देन प्लस यहाँ पे क्या लिखा हुआ है one upon n square, one upon n square this r equal to one, और यहाँ पे दिस और यहाँ पे आर और यहाँ पे लिखा हुआ है लॉग आर, पूरा यही लिखा हुआ है ना, ठीक है। अच्छा, तो अभी प्रॉब्लम ये हो रहा है ना कि मुझे आर अपॉन एन चाहिए, तो आर अपॉन एन तो दिख गया, लेकिन यहाँ पे भी लॉग आर है लेकिन आर अपॉन एन नहीं है, ठीक है। तो अब जरा हम लोग यहाँ पे ध्यान देते हैं, यहाँ पे देखना मैं क्या अप्लाई करने वाला हूँ, limit n to infinite sigma form में लिखा हुआ है, ओके। मैं लिखूंगा वन अपॉन टू, ओके, यहाँ पे एन प्लस वन पहले से है, तो मैं लिखूंगा n into n plus one and divided by मैं क्या कर लेता हूँ एन स्क्वायर, ठीक है। अब एक काम और यहाँ पे फ्रेश और करता हूँ, यहाँ से ये वाला जो है ना ये माइनस वन अपॉन टू, तो माइनस तो मैं यहाँ पे लगाता हूँ और टू मैं यहाँ पे शिफ्ट कर लेता हूँ, ठीक है ना, इसके साथ, ठीक है। और यहाँ पे लिख लिया दिस एंड देन प्लस यहाँ पे one upon n square, this r equal to one, यहाँ पे एन और आर यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ लॉग आर, ठीक है ना। एक एक स्टेप आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। फिर हम लिमिट लिखेंगे एन टू क्या लिखेंगे इनफाइनाइट, राइट, यहाँ पे।
अब देखो मैंने n into n plus one by two यानी कि इतना पार्ट को मैं क्या लिख सकता हूँ सिग्मा फॉर्म में, तो माइनस वन अपॉन में एन स्क्वायर तो लिखूंगा, यहाँ पे लिख दूंगा this r equal to one up to कहाँ तक जाता हूँ एन, ठीक है, और यहाँ पे क्या लिख देता हूँ मैं, आर लिखता हूँ, राइट। देखो लिख दिया ना। अब देखो आर इक्वल टू वन, फिर आर इक्वल टू टू, यानी कि one plus two plus three, यानी कि सम ऑफ नेचुरल नंबर, ठीक है ना। ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये क्या कॉन्सेप्ट है, sum of natural number, sum of natural number, sum of natural मैं लिख देता हूँ नंबर। और ये जो फार्मूला है, आई थिंक ये फार्मूला है इसी का तो है, राइट। तो हमने इतने को ए फॉर्म में लिख दिया और इसके साथ इनटू में क्या है, इसके साथ लॉग एन है, and then plus one upon n square, this r equal to one n, और यहाँ पे क्या लिख लेंगे आर लॉग आर. अब आपको एकदम क्लियर हो गया होगा, ठीक है। Limit n to infinite one upon n square, one upon n square, दोनों क्या है, सिग्मा है। तो पहले तो मैं one upon n square common ले लेता हूँ, तो यहाँ पे लिखता हूँ sigma r equal to one, यहाँ पे एन और यहाँ पे लिख लेंगे r log r minus sigma r equal to one up to n, और यहाँ पे क्या लिखेंगे आर एंड देन कितना हो जाएगा लॉग एन, राइट। देखो ये आ गया ना, तो इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद तो limit n to infinite one upon n square, right. अब इसको मैं एक ही सिग्मा में लिखता हूँ तो कितना हो जाएगा आर इक्वल टू वन और यहाँ पे एन, देखो यहाँ पे लिखेंगे r log r minus r कितना लॉग एन, राइट, दिस, ठीक है। अब आपको एकदम क्लियर होने लगा होगा। तो limit n to infinite and then one upon में कितना n square sigma r equal to one, यहाँ पे एन, और यहाँ से अगर मैं यहाँ पे आर और आर अगर कॉमन ले लेता हूँ तो यहाँ पे आर अगर कॉमन ले लिया तो यहाँ पे हो जाएगा log r minus log n, right. यहाँ पे हम लोग लिखेंगे limit n to infinite one upon n square sigma r equal to one n r log a minus log b, log कितना होता है तो a upon b r upon n, देखो वहाँ गया आर अपॉन एन, राइट। अच्छा इसके बाद थोड़ा सा और काम कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे भी आर है, तो मैं इसको एक और ऐसे लिखता हूँ one upon n sigma r equal to one, यहाँ पे एन और यहाँ पे भी आर अपॉन एन, एक एन को इस आर के साथ शिफ्ट कर लिया आप, ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है लॉग आर अपॉन एन। अब एकदम बिल्कुल आपके पास जो लिमिट ऑफ सम का जो फॉर्मेट होता है उसमें कन्वर्ट हो चुका है। तो सबसे पहले सिग्मा साइन को मैं किससे रिप्लेस करूंगा, दिस इक्वल टू क्या लिखूंगा, इंटीग्रेशन, राइट। ये आर अपॉन एन को किससे रिप्लेस करते हैं तो एक्स से, तो यहाँ पे सबसे पहले एक्स यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा लॉग एक्स, राइट, ठीक है। वन अपॉन एन को किससे रिप्लेस करते हैं तो डी एक्स से, ठीक है। और यहाँ पे जो लिमिट होता है यानी कि यहाँ पे जो वैल्यू होगा upper limit and lower limit, upper and lower, वो कैसे निकलता है, तो यहाँ पे मैं लिमिट अगर मैं ए और बी अगर कर दूं तो ए का वैल्यू सबसे पहले निकाल लेता हूँ तो कितना हो जाएगा, तो लिमिट एन टू इन्फिनिटी, जो यहाँ पे आर का वैल्यू सबसे लोवेस्ट है कितना वन अपॉन एन, जो कि क्या हो जाएगा zero, and then b upper limit कैसे निकलता है तो लिमिट एन टू इन्फिनाइट कितना है एन, यानी कि एन अपॉन एन, जो कि क्या हो गया आपके पास ए वन देगा तो रिजल्ट कितना देगा वन।
यानी कि a equal to zero and b equal to कितना आ गया वन। बस इसी को क्या करना है आपको इंटीग्रेट करना है, यानी कि जीरो टू वन और एक्स और क्या लिखा हुआ है लॉग एक्स और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या अप्लाई कर देंगे, तो बहुत बेसिक सा इंटीग्रेशन दिख रहा है, तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, ठीक है। U v d x equal to u v d x minus integration d u upon d x integration v d x. मैं आपको रिवीजन भी करा दे रहा हूँ, फार्मूला भी लिख दे रहा हूँ साथ साथ में, ताकि आपका रिवीजन हो जाए, ओके। तो अब यहाँ पे कर लेते हैं, तो इसको ले लेंगे यू, इसको क्या ले लेंगे वी, आ, क्योंकि हम यहाँ पे आईलेट के थ्रू ही तो काम करेंगे, तो लॉगरिथम पहले आ रहा है और अलजेब्रिक बाद में आ रहा है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग सबसे पहले यहाँ पे लॉग एक्स लिखेंगे, integration x d x minus integration d upon d x, और यहाँ पे क्या लिख लेंगे log x integration x d x, और यहाँ पे क्या लिख लेंगे डी एक्स। अब यहाँ पे एक कितना हो जाएगा और जीरो टू वन। अच्छा, तो इस ये काम करता हूँ, इसको मैं डायरेक्ट ही इंटीग्रेट करके लिख लेता, ज़्यादा बेटर होता, ठीक है ना। हालांकि चलो कोई बात नहीं, इसको मैं इंटीग्रेट कर ले रहा हूँ, ठीक है ना, x square upon two and then यहाँ पे लिख देता हूँ लॉग एक्स। ये वाला स्टेप को ना डायरेक्ट ही लिखना चाहिए, ये स्टेप में कंफ्यूजन होता है। मैं आपको प्रीफर करूंगा कि इसको डायरेक्ट इंटीग्रेट करके लिखो x square upon two and then यहाँ पे क्या लिख लो लॉग एक्स, और एक ही साथ में लिमिट को रखना होता है, ठीक है। तो चलो ये स्टेप में भी मैं लिख देता हूँ माइनस, ठीक है, यहाँ पे जीरो टू वन, राइट। तो ये लॉग एक्स का derivative one upon x into ये कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू और इंटू यहाँ पे हो जाएगा डी एक्स, राइट। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करूँगा तो हो जाएगा वन अपॉन टू एंड यहाँ पे कितना हो जाएगा आपके पास लॉग वन एंड माइनस कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, एंड माइनस यहाँ पे अगर करूँगा मैं जीरो टू वन, तो यहाँ पे हो जाएगा आपके पास एक्स और एक्स गायब हो गया, सो ये हो जाएगा जीरो टू वन और यहाँ पे हो जाएगा एक्स डी एक्स, ठीक है, और वन बाई टू को मैं यहाँ पे बाहर कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये तो पूरा जीरो हो गया, ये आपका जीरो हो गया इधर वाला, तो minus one upon two into हो जाएगा x square upon two and then zero to one, यानी कि minus one upon two into यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास one upon two which is equal to minus one upon four, ठीक है। मतलब ये जो वैल्यू आया जो मैं लिख नहीं रहा हूँ शायद, मतलब दिस इक्वल टू चल रहा तो मैंने बीच में स्किप कर दिया बहुत सारा वैल्यू, ओके। तो ये इक्वल टू लॉग वाई, मतलब ये सारा वैल्यू है ना जो एल एच एस को मैं लिखते चला गया, ठीक है। और ये जो वैल्यू है ना, ये आपका वैल्यू है किसके इक्वल, तो लॉग वाई, ये किसके इक्वल है तो लॉग वाई, ये किसके इक्वल है तो लॉग वाई, ठीक है, और ये भी आपका किसके इक्वल है तो लॉग वाई, और ये भी आपका किसके इक्वल है लॉग वाई, ठीक है। इस सबको हम यहाँ पे लिखते चलेंगे, ये भी है लॉग वाई, ये भी है लॉग वाई, ठीक है, और ये भी आपका वैल्यू किसके इक्वल है तो लॉग वाई, ठीक है। सो फाइनल जो रिजल्ट आ जाएगा मेरे पास, मतलब ये जो हमने इवेल्युएट किया, मतलब इसी को लिखा, यानी कि दिस ऑल्सो इक्वल टू कितना लिखा हुआ है लॉग वाई, ठीक है। So log y equal to कितना आ गया हमारे पास माइनस, अच्छा ये क्वेश्चन मैंने करा रखा है, यानी कि log y equal to minus one upon four, हमें y निकालना था, y इक्वल टू कितना हो जाएगा e to power minus one upon four, तो हमारा आंसर आ गया। अब देखिए कोई ऑप्शन है।
यस, यानी कि ये हमारा आंसर आ गया। तो ठीक है, तो देखो आपको क्वेश्चन सॉल्व करते करते एक आइडिया लग जाएगा एक स्टेप पे जाकर कि हमें लिमिट ऑफ सम लगाना है, मतलब definite integration as a limit of sum लगाना है या फिर प्रॉपर लिमिट्स का ही क्वेश्चन है, ठीक है। और ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, ठीक है ना, ये कॉन्सेप्ट याद रखना है तभी आपको क्लियर रहेगा ना कि मुझे लिमिट ऑफ सम कैसे लगाना है। Thank you.